तो प्रॉब्लम सेट वन के अंदर कोमल जी, पहला question example one prove that बहुत इजी है, समझिएगा ध्यान से। Prove that sequence one upon n square converges to zero ये प्रूव करना है। ठीक है? सॉल्यूशन अरे आवाज़ आ रही है ना मेरी सबको?
Yes sir.
हाँ हाँ हाँ। तो सॉल्यूशन प्लीज़ सॉल्यूशन कैसे?
सबसे मेरा कैमरा ऑन है।
हाँ कैमरा ऑन है ना? हाँ ठीक है। सक्षम का कैमरा ऑन है अच्छा। तो भाई, कैसे प्रूव करते हैं? जो शो करते हैं, हमें क्या शो करना है सबसे पहले बताओ ज़रा। कि sequence one by n square converge करेगा ज़ीरो पे। ओके जी। फिर क्या बोलते हैं? Let epsilon positive be given याद है तरीका लिखने का सबको?
यस सर याद है।
हाँ हाँ। To show there exist n naught belongs to natural number अभी समझाऊँगा कुछ। यहाँ तक मेरा साथ दें बस। Such that mod one upon n square minus zero is less than epsilon for all n greater than equal to n naught. अब एक बात बताओ, सब बच्चों से मेरा एक प्रश्न है यहाँ पर। प्रश्न क्या है कि अरे सर लिमिट भी पता है, सीक्वेंस भी पता है, लिमिट एन टेंशन लगाने सब कुछ पता है, तो ढूंढ क्या रहे हो आप भाई? इसमें जब सब पता है और एप्सिलॉन आपको गिवन होता है, तो इसमें ढूंढ रहे हैं एन नॉट की वैल्यू कि वो कौन सा नेचुरल नंबर होगा जिस पे इन दोनों का डिफरेंस किससे छोटा आएगा, एप्सिलॉन से।
Silence.
तो इस तरह की प्रॉब्लम सेमेस्टर वन टू थ्री हमेशा आएँगी। इस इस सेमेस्टर के अंदर हम एन नॉट ढूंढ रहे हैं, किसी में कुछ और ढूंढ रहे होंगे। तो जब भी आपको सीक्वेंस भी दिया हो, लिमिट भी दिया हो और प्रूव करने को बोला हो, तो वहाँ पर हमें एन नॉट की वैल्यू फाइंड करनी होती है। चलिए, लेकिन कर क्वेश्चन करने का तरीका बिल्कुल नहीं बदला है हमारा। क्या कंसिडर करूँ बताओ जल्दी से।
One by n square.
Yes,
Mod one minus one by n square minus zero.
क्या इसको सिर्फ वन अपॉन एन स्क्वायर बोल सकता हूँ मेरे बेटा?
Yes sir.
ये किससे छोटा है बेटा?
Yes sir. Epsilon.
इफ मुझे एन की वैल्यू, एन क्या बड़ा वन बाय रूट एप्सिलॉन से होगा कि नहीं होगा बताओ।
Yes sir.
सोच लो, यहाँ पर देख लो, इधर लेके जाऊँ क्योंकि एप्सिलॉन से छोटा तो पता ही है कन्वर्ज करता है तो। तो एन किससे बड़ा है अगर वन बाय रूट एप्सिलॉन से करेक्ट है ये बात?
Epsilon.
सबसे पूछ रहा हूँ, पंशुल, हर्षिता, नकुल, सक्षम।
Yes sir.
Yes.
हाँ आज तक हम लेस देन एप्सिलॉन शो करते थे, अब लेस देन एप्सिलॉन पता है, एन निकालना है। जैसे ये स्टेटमेंट आ गई, let n naught be a positive integer, be a positive integer. कुछ टीचर यहाँ पर आर्किमिडीयन प्रॉपर्टी का नाम भी लेते हैं, लेने की जरूरत नहीं है, वो आपकी मर्जी है। एन, एन को एन नॉट कर दो, अगर एन नॉट बड़ा है वन बाय रूट एप्सिलॉन से, एन नॉट किससे बड़ा है अगर वन बाय,
Root epsilon.
हाँ मान ले, हाँ, तो, तो, तो one upon n square minus zero epsilon से छोटा होगा उन सब टर्म्स के लिए जो किससे बड़ी बराबर होंगी, n naught. तो देयरफॉर we can say कि one upon n square zero पे कन्वर्ज करता है। कॉलेज में टीचर यहाँ पर आर्किमिडीयन प्रॉपर्टी लिखेंगे। क्यों लिखेंगे? आ, क्योंकि आर्किमिडीयन प्रॉपर्टी कहती है कि natural numbers are not bound above, वो, वो किसी रियल नंबर से छोटे बराबर नहीं होते, इससे बड़े होते। तो ये आर्किमिडीयन प्रॉपर्टी लिखने की जरूरत नहीं है, आपकी मर्जी है। ये चीज़ एग्जिस्ट करती है, ये सबको पता है, नेचुरल नंबर बाउंड अबव नहीं होते हैं। तो देखो ये एन नॉट आ गया हमारा। अगर एन नॉट की value one by root epsilon से बड़ी है तो ये सीक्वेंस जीरो पे कन्वर्ज करेगा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया क्वेश्चन? अरे पूछ रहा हूँ भाई।
Yes sir. Yes sir.
Example one हुआ है अभी, ऐसे हमें और भी करने हैं बेटा इधर आ। हम्म, क्वेश्चन नंबर टू, बहुत सारे करेंगे ऐसे क्वेश्चंस, आप अपने आप कर पाएँगे अपनी एक्सरसाइज क्वेश्चन भी। कहता है लेट ए एन दे दिया आपको, क्या दिया ए एन, थोड़ा सा बड़ा चौड़ा लंबा एक्सप्रेशन दे दिया, तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। एन प्लस वन का स्क्वायर। देखो मैं, मैं मानता हूँ बोर्ड वाली क्लास अच्छी होती है, उस पर ज़्यादा अच्छा समझ में आता है, पर आज आज एडजस्ट कर लो इस क्लास पे, नेक्स्ट क्लास है बोर्ड पे ही होगी सारी।
ये ए एन दे दिया आपको। आपको कहता है शो that ये एनथ टर्म है बेटा show that this a n converges to zero ये शो करना है मेरे बेटा। Okay let's start the way we start always we have to show that sequence a n converges to zero. कहानी अपनी वैसी चलेगी। Let epsilon positive be given. So to show there exist n naught कोई नेचुरल नंबर है for all n greater than equal to n naught. Correct है जी ये बात? अब कंसिडर कर लेता हूँ। Consider mod a n minus zero. तो ए एन है क्या हमारा? One upon n plus one का square plus dash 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 n plus n होगा बेटा लास्ट में, सॉरी टू एन का स्क्वायर मतलब माइनस ज़ीरो। अच्छा, क्या ये एक्सप्रेशन छोटा बराबर वन अपॉन एन स्क्वायर से होगा? वन अपॉन एन स्क्वायर कैसे ये तरीका सिखाना है मुझे आपको? डिनोमिनेटर छोटा तो नंबर बड़ा। बताओ सबसे छोटा डिनोमिनेटर कौन सा है इसमें पूरे में? सबसे छोटा डिनोमिनेटर। अरे क्या हुआ?
N plus one.
हाँ, उससे छोटा नंबर एन हुआ ना,
हाँ जी।
तो डिनोमिनेटर छोटा तो नंबर
बड़ा।
बड़ा, तो वन बाय एन बड़ा होगा ना one upon n plus one से,
Yes sir.
वो सबसे होगा तो उसका स्क्वायर भी बड़ा होगा। तो ये सारे टर्म्स का स्क्वायर इन सारे टर्म्स के स्क्वायर से बड़ा बराबर होगा कि नहीं होगा बताओ?
Yes sir.
और वन से लेके एन तक कितने टर्म्स हैं ये? एन टर्म्स है ना,
Yes.
तो कट के क्या बचा आपके पास?
One by N.
और वो सब किससे छोटा है?
Epsilon.
If n is greater than, अरे समझ में आया?
थोड़ा थोड़ा।
हम्म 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 आ जाएगा अभी।
दो।
हम्म, मैंने इसको सॉल्व किया, मुझे एक एन चाहिए था, क्योंकि एन एन नॉट मेरा इन क्वेश्चंस का एम क्या है? क्या फाइंड करना? वो नेचुरल नंबर फाइंड करना मेरा काम है। हाँ जिस पे स्टेटमेंट ट्रू है तो एक एन चाहिए, यहाँ बहुत सारे एन है। तो इसको सिंप्लीफाई किया कि सबसे छोटा डिनोमिनेटर लेकर के उसको एन टाइम्स रिपीट कर दिया तो वो एक्सप्रेशन इससे बड़ा बराबर हो गया। और कितनी टर्म्स थी? एन थी तो वन बाय एन आ गया। और वन बाय एन किससे छोटा है? एप्सिलॉन से। ये सारा एक्सप्रेशन एप्सिलॉन से छोटा है। तो एन किससे बड़ा हो गया? वन बाय एप्सिलॉन से। तो लेट फिर से वही कहानी। Let n naught be a positive integer positive integer such that कि एन नॉट किससे बड़ा है अगर? वन बाय एप्सिलॉन से तो अभी नंबर्स में भी कन्वर्ट करके दिखा सकता हूँ तो ए एन माइनस ज़ीरो छोटा है एप्सिलॉन से for all the terms greater than equal to n naught तो सीक्वेंस ए एन ज़ीरो पे कन्वर्ज कर रहा है। अब साइन की कोई भी वैल्यू बोलो, चलो zero point zero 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 one बोल दिया। अरे यही बोला ना मतलब वन बाय टेन थाउज़ेंड यही हुआ वन बाय टेन थाउज़ेंड ही हुआ ना ये। अरे बोलो यार।
हाँ जी सर।
Yes sir.
तो वन बाय एप्सिलॉन क्या हो गया?
टेन थाउज़ेंड
तो टेन थाउज़ेंड से जो बड़ी टर्म है, उन पे इन दोनों का डिफरेंस किससे छोटा आएगा?
अब साइलेंस।
ये कहना चाह रहा हूँ मैं। चलो, दूसरा एग्जाम्पल भी हो गया। एग्जाम्पल थ्री कराता हूँ, शायद और अच्छे समझ में आ जाए आपको, क्या पता भगवान आप पे थोड़ी कृपा करे। लो नेक्स्ट क्वेश्चन लो। ये अगर ये वाले पे समझ में नहीं आया तो आएगा नहीं समझ में फिर कभी भी। तो इसलिए ये वाला और देख लो। कहता है क्वेश्चन में, अगर मॉड ए वन से छोटा है then show कि sequence a to the power n zero पे कन्वर्ज कर रहा है। सॉल्यूशन स्टार्ट करना है। तरीका बताओ स्टार्ट करने का। हमें जो शो करना है टू शो कि a to the power n zero पे कन्वर्ज कर रहा है। लिमिट भी पता है सीक्वेंस भी पता है। Let epsilon positive be given epsilon एक स्मॉलेस्ट पॉजिटिव जो शो करना है उसकी डेफिनेशन लिखते हैं। There exist N not कोई नेचुरल नंबर है such that mod a to the power n minus zero epsilon से छोटा है for all the terms greater than equal to n naught. Consider Mod a to the power n को क्या मैं mod a whole to the power n भी बोल सकता हूँ कि नहीं बोल सकता हूँ, बताओ। पूछ रहा हूँ मैं तो, खैर घबराने की जरूरत नहीं है।
Yes sir.
Yes sir.
ये एप्सिलॉन से छोटा है तो एन निकालना है तो लॉग लगा दो दोनों तरफ। अब तुमसे कुछ गड़बड़ हो रही है, बता दूँ क्या गड़बड़ हो रही है?
Yes sir.
बताओ लॉग वन क्या होता है
Zero.
और एप्सिलॉन क्या है? Smallest positive real number.
Yes sir.
तो ये तो लॉग One से भी छोटा है, मतलब किससे भी छोटा है ये?
Yes.
हे भगवान, तुम यार कैसे हो बच्चों? एप्सिलॉन लॉग वन से छोटा है, लॉग वन जीरो है, तो लॉग एप्सिलॉन कैसा है नंबर है, नेगेटिव है कि पॉजिटिव है?
Zero. Negative.
तो नेगेटिव है, एन नेचुरल नंबर है, लॉग मॉड ए पॉजिटिव है, मॉड लगा है वहाँ तो वैसे भी, राइट। तो ये जो साइन लगाया है लेस देन का, वास्तव में ये साइन ऐसा नहीं होना चाहिए कि sir log epsilon upon log of mod a because log epsilon is negative, yes और not?
Yes sir.
Automatically sign change नहीं हो जाना चाहिए ये।
Yes.
चलिए जी, अगर आपको समझ में आ गया तो अच्छी बात है। तो बस हो गया हमारा काम, हमें क्या करना है? Let n naught be a positive, n naught be a positive integer such that अगर एन नॉट बड़ा है log epsilon upon log of mod a से, तो mod a to the power n minus zero किससे छोटा है? एप्सिलॉन से, फॉर ऑल एन। अच्छा और, और बताता हूँ, चलो, और मॉड ए किससे छोटा है? एप्सिलॉन को छोड़ दो, चलो एप्सिलॉन की वैल्यू फाइव भी ले सकते हो आप। एक बच्चा बोल सकता है ना मुझसे, कोई बच्चा ऐसे बहस भी कर सकता है, सर मैं तो एप्सिलॉन फाइव लूँगा, ले ले भाई तेरी मर्जी है, फिर भी आप समझाओ ये नेगेटिव कैसे हुआ। मॉड ए किससे छोटा है?
Mod A one से छोटा है।
तो लॉग मॉड ए,
ज़ीरो से।
Thank you. तो अगर एप्सिलॉन पॉजिटिव भी है तो लॉग मॉड ए तो नेगेटिव हो सकता है ना, मतलब एप्सिलॉन की वैल्यू वन से बड़ी भी है तो भी रीजन, वैसे तो एप्सिलॉन स्मॉलेस्ट पॉजिटिव नंबर होता है, मेरे लिए वो इन्फॉर्मेशन काफ़ी थी, पर फिर भी ये लिख देते हैं, चलो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको शायद।
Yes sir.
अब ठीक है, अरे बोलो मेरे बच्चों, बोलना तो पड़ेगा ना।
Yes sir.
क्यों? क्योंकि मॉड ए वन से छोटा है इसलिए लॉग मॉड ए नेगेटिव है।
नहीं समझ में आया अभी भी। बार बार एन ही तो निकाल रहा हूँ, कुछ भी जुगाड़ करके एन निकालना है आपको। क्यों भाई बच्चों?
Yes sir.
हम्म, आपकी बुक में भी क्वेश्चन है एक, चलो कोई नहीं, आगे मिलेगा तो कोई देखेंगे उसको। हम्म, चलो चलो आगे चलते हैं ना। समझ लो, वैसे समझ में आया तो बताना भैया, वैसे तो आपकी मर्जी है, जैसे मर्जी करो उसको। आया समझ में या नहीं थोड़ा बहुत भी बच्चों?
Yes sir. Yes sir.
मिल गई एक्सरसाइज भी है ना, सॉल्व 3.1 3.2 सॉल्व है मेरे पास। चलो एग्जाम्पल 4 कहता है एग्जामिनर शो करो कि sequence b by n converge करेगा ज़ीरो पे। शो करो n upon n square plus one converge करेगा ज़ीरो पे। शो करो, इनमें से मुझसे कोई भी करा सकते हो आप, टू एन अपॉन, ताकि तुम्हारी थोड़ी प्रैक्टिस हो जाए, एन प्लस वन कन्वर्ज करेगा टू पे। Example 6 sequence two n upon n plus one हो गया, three n plus one upon two n plus five, three n plus one upon two n plus five. ये हमारी बुक के क्वेश्चन है। शो करो कि कन्वर्ज करेगा थ्री बाई टू पे। One upon root n plus n seven converge करेगा ज़ीरो पे। ये सब शो करना है आपको।
इतने तो बहुत हैं, इसके बाद तो तुम चैंपियन बन जाओगे। बताओ भाई कौन सा कराना शुरू करूँ इसमें से, पसंद कर लो। ये आपकी बुक के क्वेश्चन है सारे, जो बोलोगे मैं करना शुरू करूँगा ऊपर से। नो, ये हैं तीन, तीन छः और एक सात, कोई तीन करवा सकते हो बस मुझसे आप।
Sir example eight.
और एक एग्जाम्पल एट सेलेक्ट हो गया। और बता दो यार, कभी चॉइस मांगेगी अपनी चॉइस रखनी सीखो हक से।
Sir six.
और
Five.
चलो तो we start With nine, चार हो जाएँगे।
Nine.
तो तुमने एक चॉइस कर चुके हो ना तुम अपनी? हाँ भाई, सबके हक मारने के चक्कर में हो तुम, हैं?
नहीं।
अच्छा फोर फाइव सिक्स है ये, ये सेवन है, ये एट है, ये नाइन है, ये टेन है। ओके, सिक्स का सॉल्यूशन इन सब क्वेश्चन में लिखा हुआ टू शो। ठीक है बच्चों, मेरे साथ साथ हमें क्या शो करना है सिक्स पहले अच्छा किया वैसे, एक आधा थोड़ा इजी भी बोला ताकि कॉन्सेप्ट तो समझ में आया क्या इन क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट। एक क्वेश्चन आएगा पक्का ढाई से पाँच नंबर का, चॉइस है, डिपेंड करती है। Let epsilon positive be given, ये कन्वर्जन सीक्वेंस की डेफिनेशन पे है ये क्वेश्चन सारे। तो क्या शो करूँ बताओ, मन में सोच भी लिया करो कि क्या लिखने वाले हैं सर, कि N naught belongs to natural number such that mod 2n upon n plus 1 minus 2 is less than epsilon for all n greater than equal to n naught. क्या कंसिडर किया जाए यहाँ पर?
Mod 2n upon में 2 n plus 1 minus 2.
हाँ, तो टू एन अपॉन में n plus one minus two को सॉल्व करके क्या मिलेगा तेरे को बता,
एलसीएम ले लेंगे सर इसमें।
लेना जल्दी से बता, सॉल्व करके बता मुझे, मेरे पास इतना जगह नहीं है ना। क्या two upon N plus one मिलेगा?
Minus two upon n plus one.
अरे मॉड है ना, माइनस हट जाएगा।
टू अपॉन में एन प्लस वन
ऐसे ये बचेगा।
राइट सर बिल्कुल।
एन प्लस वन किससे बड़ा हो जाएगा यहाँ पर?
अब two by epsilon
That is n is greater than what चलेगा ऐसा?
yes sir
Yes sir.
अब और दिमाग देता हूँ। एक बच्चा बोलता है, मुझे मज़ा नहीं आया सर। टीचर भी बोलता है, मुझे मज़ा नहीं आया। तो एक बच्चे ने ऐसे किया इस क्वेश्चन को। Sir two upon n plus one से बड़ा बराबर नंबर है टू बाय एन और वो छोटा एप्सिलॉन से if n is greater than two by epsilon बताओ किसमें ज़्यादा मज़ा आया? अरे डिनोमिनेटर छोटा तो नंबर बड़ा ले सकता हूँ ना मैं।
यस सर
तो ये ज़्यादा इसमें माइनस वन आ गया, रायता फैल सकता है यहाँ पर आपका।
ओके
तो this is a better approach than this फिर लिखो let n naught be a positive integer ऐसे भी करोगे मार्क्स पूरे मिलेंगे। लेकिन किसी किसी क्वेश्चन में फंस सकते हो। इंटीजर सच that कि अगर एन नॉट बड़ा है टू बाय एप्सिलॉन से तो तो सीक्वेंस तो sequence mod two n upon n plus one minus two छोटा होगा एप्सिलॉन से, उन सब टर्म्स के लिए जो किससे बड़ी बराबर n naught therefore sequence two n upon n plus one कहाँ कन्वर्ज करेगा बताओ?
ऊपर।
हो गया ये क्वेश्चन अब और कौन सा पसंद किया था मेरे बच्चों? मैं तुमसे खुद तुमसे ही करवा दूँगा सारे क्वेश्चन टेंशन मत लो, बस सिखा रहा हूँ मैं तो अभी। इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन उठाए हैं ताकि तुम्हें पता चल जाए कि सर कर क्या रहे हैं बार बार। कि ऐसा आ गया समझ में?
Yes sir.
अब सेवन्थ उठा लेता हूँ, चलो। चलूँ आगे, ये लिख ले लिख ले।
yes sir yes
seventh seventh का सॉल्यूशन बिल्कुल जैसे मैं कर रहा हूँ, इस बार मेरे मेरे साथ करो सेवन्थ का सॉल्यूशन फिर अगला खुद ही हो जाएगा अपने आप ही। हमें शो करना है क्या बेटा? Three n plus one upon two है ना? Three n plus one upon two n plus five कहाँ कन्वर्ज करेगा ये?
Three by five two पे।
Let epsilon positive be given to show there exist n naught कोई नेचुरल नंबर होना चाहिए जिस पे such that mod three n plus one upon two n plus five minus three by two. Class में पता है जब आप करोगे ना, अभी मेरे से कर लो तो, पर खैर क्लास में तो हो चुका होगा सब कुछ। हम्म, क्या कंसिडर करूँ बताओ?
Mod three n plus one upon में two n plus five minus three by two.
Solve कर सकते हैं इसको हम एलसीएम लेके?
Yes sir.
मेरे बच्चों ये तो इतना तो कर देते हैं, हम खुद से भी कर सकते हैं ना इतना तो हम। तो जैसे सिक्स एन प्लस टू हो गया minus six n minus fifteen हो गया, अपॉन क्या बचा हमारे पास बेटा, फोर एन प्लस टेन बच गया, राइट ना। सॉल्व करें तो सिक्स एन से सिक्स एन गया, क्या बचा
Thirteen by four n plus ten.
thirteen by four n plus ten. तो माइनस हटा दूं,
हाँ जी सर,
क्यों?
क्योंकि सर वो मॉड लगा हुआ है ना।
ओके, क्या इसको सीधा लेस देन एप्सिलॉन कर दूं, क्या इसको ऐसे लिखने में मजा आएगा कि नहीं आएगा, ये बताओ पहले। फोर एन प्लस टेन से छोटा नंबर तो एन है ना,
Yes sir.
Yes sir.
<laughs> Which is less than epsilon है ना, if n is greater than what, correct है मेरे बच्चों।
हाँ जी sir.
Let n naught be a positive integer. अब आगे से क्वेश्चन में ना मैं यही सॉल्व करूंगा सिर्फ, ठीक है। इंटीजर सच that कि अगर एन नॉट बड़ा है थर्टीन बाय एप्सिलॉन से तो, तो mod three n plus one upon two n plus five minus three by two किससे छोटा है एप्सिलॉन से, उन सब टर्म्स के लिए जो किससे बड़े बराबर n naught. So therefore sequence converges to three by two. समझ में आ गया बच्चों?
Yes sir.
मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है यार। फिर से बताओ कौन सा कराऊंगा अब, नाइन्थ करें?
Yes sir nine.
Ninth.
Sir tenth भी।
हाँ हाँ मैं और भी दे दूँगा। चलो नाइन्थ, सॉल्यूशन नाइन्थ। मैं अब कंसिडर वाला पार्ट कर रहा हूँ मेरे बेटा, प्लीज don't mind. हाँ कंसिडर क्या था, माइनस वन वाला क्वेश्चन था ना वो। हाँ consider minus one to the power n into n upon, है तो बुक में तो छोटा छोटा लिखा है, n square plus one minus zero. क्या लिख सकते हैं इसको बताओ जल्दी से, बोलो बोलो जल्दी से, शाबाश। हाँ बच्चों इसको और छोटा कर सकते हैं,
N square.
Yes sir. N Upon में एन हो जाए एन स्क्वायर।
अब आगे कर लोगे?
Yes sir.
अरे ये, यही तो इक्वेशन मेन है सॉल्व करनी, बाकी तो एन नॉट आ गया ना आपका।
हाँ जी sir.
Let n naught be a positive integer, बाकी तो कौन से स्क्रिप्ट सेम रहेगी। सच that अगर एन नॉट बड़ा है वन बाय एप्सिलॉन से तो, तो minus one to the power n into n upon minus zero epsilon से छोटा होगा, देयरफॉर सीक्वेंस जीरो पे कन्वर्ज करें। क्लियर हो गया? मतलब मेन तो ये वाली बात थी बस। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन टेन भी करना है ना मुझे, लॉग वाला। हम्म,
Yes sir.
Solution ten, consider वाले पार्ट से स्टार्ट कर रहा हूँ बेटा, प्लीज। कंसिडर मॉड क्या था, लॉग एन प्लस वन था ना वो,
Yes sir.
Minus zero. क्या मैं सीधा one upon log n plus one लिख सकता हूँ उसको, और ये छोटा बराबर होगा वन अपॉन लॉग एन से, which is less than epsilon if log n is greater than 1 by epsilon, that is n is greater than e to the power 1 by epsilon. ना समझ में आई बात?
हाँ भी sir.
Let n not be a positive integer.
such that अगर एन नॉट बड़ा है ई की पावर वन बाय एप्सिलॉन से तो आई थिंक आगे की स्क्रिप्ट आपको पता है। तो ये सब बच्चों वाले क्वेश्चन थे। आपकी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन के मैंने ये सारे क्वेश्चन कराए हैं। Question number four five six seven eight nine ten अच्छा उसके पार्ट्स हैं ये। फिर सिक्स के भी पार्ट्स हैं ये। फिर सेवन भी करा दिया मैंने एट एट अभी कराता हूँ। मॉडुलस वाला है वो इजी है। तो ये सारे क्वेश्चन आपकी एक्सरसाइज के हैं बेटा। आगे बढ़े।
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
अब आप ही की एक्सरसाइज के और भी क्वेश्चन उतार रहा हूँ मैं यहाँ पर अभी। क्वेश्चन नेक्स्ट ये क्वेश्चन करो सब बच्चे। N square minus one upon two n square plus three converges to half. ये तो सब करो ही, मैं इतने बाकी क्वेश्चन लिखता हूँ। इसके बाद आपकी बुक में है क्वेश्चन नंबर एट ये तो आता है आपको क्वेश्चन एट तो। नाइन भी आता है आपको, टेन भी आता है, इलेवन कराता हूँ सीधा। क्वेश्चन।
हुआ किसी से नहीं हुआ? हाँ भाई बच्चों, एक्सरसाइज 3.1 खत्म हो गया, अब 3.2 चालू करने वाला हूँ बस। नहीं हो रहा क्या?
सर हो गया, बस एक लास्ट स्टेटमेंट लिखनी है।
अब मुझे वो तो बता दो क्या आंसर आया है उसका, वो किससे लेस देन क्या है?
Sir n is greater than root three upon epsilon.
हाँ, n greater than root three upon epsilon. नहीं भाई,
तो फाइव बाई एप्सिलॉन है क्या?
हाँ n greater than five by epsilon. Root भी वाले भी ले सकते हो आप, पर वो रूट वाले केस में क्या आएगा? N greater than under root five by four, under root five by four epsilon आएगा एन ग्रेटर देन। नहीं हुआ तो मैं करा दूँगा भाई।
यस सर, फाइव आएगा। एक्चुअली मैंने two n square plus three की जगह प्लस वन ले लिया था।
एन ग्रेटर देन बता, हाँ जिससे भी नहीं हुआ वो भी देख ले पहले यहाँ पर जरा एक बार। मुझे बस डिफरेंस बता दो सॉल्व करके क्या आया आप दोनों का।
Five upon four n square plus two.
Plus six आएगा बेटा।
Yes so six sir.
ये किया कि नहीं किया सबने? अब इसमें ये बच्चा भी करेक्ट है। इसमें बताऊँ कौन कौन सा बच्चा करेक्ट है? जिस बच्चे ने five by four n square less than epsilon लिया और यहाँ से five by epsilon four n square लिया और फिर n square is greater than five by four epsilon और फिर रूट भी लिया, वो भी पूरे मार्क्स मिलेंगे उसको भी। इस बच्चे को पूरे मार्क्स मिलेंगे, इसको मिलेंगे पूरे। अब इसमें से कोई दो करवा सकते हो आप, जो पीले वाले ग्यारह बारह तेरह चौदह में से कोई दो, आपकी मर्जी भाइयों बहनों, जल्दी करो। Any two of your choice.
Sir thirteen
Thirteen तो बच्चा वाला है, चलो थर्टीन
तो फोर्टीन कर दो फिर।
तो तू ही बता दे चॉइस अपनी, कौन सा करूँ,
तो फोर्टीन फोर्टीन।
और बाकी लोग थर्टीन भी। इसको रैशनलाइज करके कर लेना, ये सॉल्व वैसे हो जाएगा। So I am solving thirteen and fourteen both, right? तो फोर्टीन तो मैं ही कर देता हूँ, रुक जाओ। Mod n b to the power n minus zero, तो एन क्योंकि बी तो जीरो से बड़ा है, b to the power n, यही है ना, n b to the power n ही है ना क्वेश्चन, यही है ना। रुक जाओ, क्वेश्चन देखने पहले एक बार और। कई बार ऐसा भी होता है हम क्वेश्चन को गलत उतार देते हैं फिर पछताते रहते हैं। हम्म, is less than epsilon, तो लॉग लगाओ इस पे, क्या आएगा लॉग लगा के भाई?
Log n plus n log b.
Log n plus log b,
Log n plus n log b.
N square log b नहीं बनेगा, पर एन भी है ना साथ में नीचे, है ना।
अगर लॉग लगाऊँगा मैं इस पे तो वैसे तो कायदे से log n plus n log b is less than log epsilon ये आना चाहिए राइट ना? और लॉग बी वन से छोटा है। तो b less than one log b less than zero negative हो जाएगा ये। तो उधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा log n is less than log epsilon minus n log b नहीं यार, कुछ गड़बड़ है। एन नहीं जा सकता इधर। कुछ गड़बड़ है क्वेश्चन में। मैंने तो ये एन नहीं होगा। बुक में देखना पड़ेगा आपको बच्चों ये चीज़। फोर्टीन क्वेश्चन है बुक का ये। अगर नहीं होगा तो हो जाएगा फिर। ये हो गया। ये तो ठीक है क्वेश्चन अब। कुछ गड़बड़ गलत उधर रखा क्वेश्चन इसमें मेरे पास गलत है शायद। या बी स्क्वायर होगा या फिर
नहीं sir b greater than one दे रखा है।
बुक में।
यस sir
book में क्या दिया है बताओ? बी
ग्रेटर देन वन
और क्वेश्चन आगे क्या शो करना है?
एन अपॉन बी की पावर एन
एन अपॉन बी की पावर एन है। कन्वर्जेस टू वेयर
ये कहीं नहीं लिखा, बस अप्लाई थ्योरम 3.2.11 लिखा हुआ।
अरे वो तो फिर थ्री पॉइंट वन एक्सरसाइज में है क्वेश्चन हाँ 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 तो फिर कुछ और क्वेश्चन है ना बेटा ये तो फिर। थ्री पॉइंट टू मतलब रेशो थ्योरम लगाने को बोल रहा हो तो। चलो छोड़ो, यही था भाई, मैं तो बता दिया आपको। अब ऐसी three to the power n भी तो हो जाएगा, आपसे नहीं होगा।
Three to power n हो जाएगा one upon three to the power n minus zero, so one upon three to the power n is less than epsilon, तो लॉग वन तो ज़ीरो हो गया, minus n log three less than epsilon, तो n is greater than epsilon upon minus log three, ये आएगा। अब ये भी हो गया। तो बच्चों यहाँ तक क्लियर है आप सब लोगों को कहानी की नहीं क्लियर है पहले बता दो।
यस सर, क्लियर है।
अच्छा ये क्वेश्चन नहीं आएँगे पेपर में, क्या आएगा बताऊँ? ये तो आपने सीख लिया कि कुछ बाय चांस जो मैंने प्रेडिक्ट किया एक परसेंट वो नहीं दिखा तो क्या होगा, बम फट जाएगा। पेपर में ये क्वेश्चन आएगा। चलो शुरू हो जाओ नए क्वेश्चन पे, और आया आएगा, इसके बिना पेपर बनता नहीं है। फाइव स्टार क्वेश्चन करा रहा हूँ बच्चों, ये सारे बच्चों वाले क्वेश्चन थे। अगर इजी पेपर बनेगा तो वो सब आएँगे, नहीं तो ये आएगा पेपर में। करें शुरू? All are ready?
Yes sir.
आएगा show that n to the power one by n converges to one, या फिर इसको ऐसे भी पूछ लेगा वो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये ये दो तीन टाइप का होता है, c to the power one by n भी होता है, सी जीरो से वन में है, सी वन से बड़ा है और एन की पावर वन बाय एन। अगर ये आ गया तो बाकी तो आ ही जाएँगे आपको। चलो बच्चों सॉल्यूशन देखो इसका, आप लोग सब बच्चे बहुत अच्छे समझाऊँगा, एक बार में आ जाएगा समझ में। ये बात तो सब बच्चे मान लेते हैं मेरी क्लियरली कि जो n to the power one by n है वो बड़ा बराबर वन से होगा, यस और not?
Yes sir.
नहीं तो प्रूव करके दिखाऊं छोटा सा mini proof.
Okay.
Mini proof. मान लो कोई बच्चा बोलता है होगा नहीं होगा, तो रीजन दे रहा हूं उसके बच्चे के लिए, समझने के लिए सिर्फ। If possible, जब भी हमें कोई चीज ऐसे करनी होती है if possible suppose से करते हैं ना, लास्ट में क्या कर देते हैं, कॉन्ट्रडिक्ट।
If possible suppose n to the power one by n जो है छोटा है वन से फॉर सम नेचुरल नंबर्स।
Yes.
अब बोला सर फॉर ऑल क्यों लिखा? अरे कोई भी स्टेटमेंट झूठी प्रूव करनी है तो कुछ के लिए करते हैं, करेक्ट है बेटा? अब मैंने दोनों तरफ टू द पावर एन कर दिया, चलेगा? तो क्या बचा? एन छोटा है वन से। अब बताओ क्या ये बात सच है? अरे एन तो नेचुरल नंबर है, वन और वन से बड़ा होता ना। नहीं समझ में आया? अरे बोलो।
यस सर।
Sir आ गया।
अरे यार तुम्हारे सामने ये बात प्रूव करके दिखा दी। मान लेते हैं छोटा है, पावर में एन किया तो एन छोटा है वन से, कभी होता है? विच कॉन्ट्रडिक्ट्स एन तो नेचुरल नंबर है, वन टू थ्री फोर बड़ा या बराबर होगा तो वो तो हो गया प्रूव क्लियरली।
हाँ जी सर।
चलो जी, तो यहाँ से एक फंक्शन सॉल्यूशन कर रहे हैं अब हम। सॉल्यूशन तो स्टार्ट कर दिया ब्लू पेन से। अब हम इजी करने के लिए कुछ कर रहे हैं। देखो प्लीज़ यहाँ इजी करना पड़ेगा थोड़ा सा सिस्टम को। हैंग हो गया मेरा कंप्यूटर। हम्म। हमने क्या किया, लेट कर लिया, बी एन ले लिया, किसको, n to the power one by n minus one को, ठीक है। और हम we show that, हम क्या शो करेंगे, इन दोनों के डिफरेंस को वन ले लिया यार, तो शो जीरो पे करेंगे ना, इसका मतलब बी एन कहाँ कन्वर्ज करेगा? अरे नहीं समझ में आया
यस सर आ
यार, इस बात को ऐसे भी तो लिखा जा सकता है मेरे बच्चों, limit n tends to infinity n to the power minus one is equal to zero, और इस एक्सप्रेशन को मैंने बी एन लेट कर लिया, क्या प्रॉब्लम है? और बी एन जीरो से बड़ा बराबर है, दिख रहा है ना, क्योंकि n to the power one by n बड़ा बराबर है वन से।
Yes sir.
चलिए जी, let epsilon positive be given, so to show there exist and not belongs to natural numbers such that mod करेक्ट है यहाँ तक ये सारी बात?
Yes.
Now B N अब I need attention solution अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ था। ये सिर्फ़ फ्रेमवर्क चल रहा था, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ बी एन ज़ीरो से बड़ा बराबर है तो बी एन जो सीक्वेंस है ज़ीरो पे कन्वर्ज कर सकता है ब्ला ब्ला लाइक this अब बी एन है किसके बराबर बताओ यहाँ पर? तो क्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है? बी एन प्लस वन की power n is equal to n yes और not
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अब समझने वाली बारी आ गई है स्टार स्टेटमेंट आ गई मेरे बच्चों अब। आ जाओ नेक्स्ट पेज पे। यहीं से सारा खेल है, यहीं से एन बनेगा अभी। क्योंकि बी एन तो लिखना पड़ेगा ना बी एन को कैसे छोटा दिखाना आपको एप्सिलॉन से। तो खेल तो ये खेलना पड़ेगा बी एन तो n to the power one by n minus one है ना। नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। अब हमें ये पता चल गया, सर ने बता दिया कि n बराबर है one plus b n to the power n. और हम सब बच्चों को बाइनोमियल एक्सपेंशन आता है, one plus n C zero, n C one b n, n C two b n to the power two, ऐसे करते करते एन सी एन आएगा लास्ट में बेटा, b n to the power n. नहीं समझ में आ रहा कुछ भी है? अरे बाइनोमियल एक्सपेंशन होता है बेटा ये।
आ रहा है सर।
अच्छा ये सब एन के बराबर है, करेक्ट है। मैंने इसमें से क्या किया, मुझे सिर्फ़ एन चाहिए था तो मैंने कुछ टर्म्स को हटा दिया, मैंने सिर्फ़ इसको रखा। चलो थोड़ा सॉल्व कर देता हूँ, नहीं तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा। एन सी वन को एन बोलते हैं ना बेटा,
Yes sir.
Yes sir.
तो लिखो इसको one plus n b n plus n C two को n into n minus one upon two factorial b n square, यही बोलेंगे बेटा। Total n plus one terms है, क्योंकि बाइनोमियल में ज़ीरो से स्टार्ट होता है, ज़ीरो से एन तक एन प्लस वन टर्म्स होती है। अब मुझे ये एन, अगर मैं इस सेकंड वाले टर्म को लेता हूँ तो एन से एन कट जाता है और एन आएगा नहीं मेरे पास। तो मैंने यहाँ थोड़ा स्मार्टनेस दिखा रहा हूँ, दिखाता हूँ आपको भी। मैं इसको अपने पास रख रहा हूँ और सिर्फ इसको, बाकी सब टर्म्स को हटा देता हूँ। अभी तो left hand side right hand side के बराबर है, लेकिन अब एन बड़ा बराबर हो जाएगा अगर मैं बाकी सभी टर्म्स को यहाँ से हटा दूँगा तो।
क्योंकि एन बराबर था दस प्लस दस प्लस दस प्लस दस, तो दो टर्म रखी बीस से तो बड़ा बराबर होगा ना यार। अब एन माइनस वन को राइट में लेके जा रहा हूँ, ले गया राइट में। अब आपको मेरी चला के समझ में आएगी। N n minus one upon two b n square. देखो एन माइनस वन कट रहा है क्या अब, और आपके पास सिर्फ एक एन बच रहा है कि नहीं बच रहा बताओ।
Yes sir.
तो क्या b n less than equal to root two n आ रहा है कि नहीं आ रहा, मुझे बताओ जल्दी से, सारे बच्चे जल्दी से बताओ।
Yes sir.
और मैंने इसको लेस देन एप्सिलॉन कर दिया, तो यहाँ से if, if n is greater than क्या आ जाएगा मेरे बेटा, टू बाय एप्सिलॉन स्क्वायर आ जाएगा ना।
Yes sir.
बाकी कहानी same, let n not be a positive integer such that n not बड़ा है किससे, टू बाय एप्सिलॉन स्क्वायर से, तो, तो mod b n minus zero epsilon से छोटा होगा for all n greater than equal to n naught, तो सीक्वेंस बी एन जीरो पे कन्वर्ज करेगा, तो n to the power one by n minus one भी जीरो पे कन्वर्ज करेगा, that is n to the power one by n one पे कन्वर्ज करेगा। टैन टैन। शुरू से देख लो चाहे तो आप। ये हरे वाली बात बताने की जरूरत नहीं है, हरे वाली ये तो वो आप लोगों ने पूछा मैंने बता दिया। हाँ भाई मेरे शेरो, आया समझ में नहीं आया? बहुत इंपॉर्टेंट है,
Yes sir, आ गया।
आएगा ही आएगा पेपर में, जाते ही देखना सबसे सामने लिखा हुआ रखा मिलेगा ये, इसके बिना पेपर नहीं बनता। फाइव स्टार में हर चीज को नहीं देता।
तो नेक्स्ट स्लाइड शो करना है।
Sir next.
हो गया?
Yes sir.
तो 3.1 एक्सरसाइज हमने संपूर्ण तरीके से ख़त्म कर दी है। इसमें c to the power one by n वाला वही है, वो भी हम प्रूव कर सकते हैं, सब प्रूव कर सकते हैं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब आप बोलोगे c to the power one by n कैसे प्रूव कर सकते थे आप? मैं बताता हूँ। अगर n की जगह मैं c रख दूँगा तब भी तो नंबर बड़ा, और c one से बड़ा है, c किससे बड़ा है? तो c to the power one by n भी बड़ा बराबर वन से होगा ना बेटा,
Yes sir.
तो सेम प्रूफ है, n की जगह c आ जाएगा बस। वो मैं कराऊँगा आपको दोबारा से, पर पहले इतना ही कराऊँगा सिर्फ जितना है, यही सबसे इम्पोर्टेंट है। सो नेक्स्ट एक दो प्रॉब्लम सैंडविच थ्योरम पे बताया हूँ। चलो मैं सैंडविच थ्योरम पे करा तो चुका हूँ क्वेश्चन, पर फिर भी बताया था। Problems based on अरे कुश कुश, तू लेके नहीं आया उसका सैंपल पेपर?
बाइक में पेट्रोल खत्म हो गया था।
पेपर पेट्रोल खत्म हो गया, पेट्रोल तो पता नहीं चलता, पेट्रोल डला नहीं रखा तूने। फिर अब कहाँ खड़ी है बाइक?
नीचे।
तो यहाँ तक आगे ना चल के।
चौक करके चल दिया था मैंने।
वहाँ लेके
रिजर्व भी होता है इसमें एक।
रिजर्व पे थी ही और चौक लगा के भी हो गई थी।
तो अब तेल डलवा लेना सामने से।
डलवा लिया मैंने तेल।
डलवा लिया तो अब इसको ले जा, इसके सैंपल पर ले आ बेचारी के इसके जाके।
हम्म।
नहीं जाना
क्यों?
मना कर रही है नहीं मेरे को नहीं आना तेरे साथ।
नहीं तू मना कर रहा है कोई मना कर रही दोनों की दोनों की टक्कर हो जाती है।
क्यों नहीं जाना? नहीं नहीं, मैं दोनों जूस पियो ना, सेक्टर तेरह की मार्केट में ले जाएगी वो।
पावर जूस के लिए।
यार क्या दिक्कत है, अच्छे बच्चे हो तुम लोग तो।
और नहीं।
पापा पापा ने जूस जहाँ जूस पी लो गोलगप्पे खाने जाओ बीच में जूस पी के आ जाना।
गोलगप्पे में जूस के पानी डाल।
वो गोलगप्पे वाला भी बोला था क्या?
जा बेटा दोनों कुछ ले जा बेटा इसको, और सेक्टर तेरह की मार्केट वहाँ पैसे पुलिस वाले होते हैं, ई रिक्शा में ले जाओ दोनों,
हाँ मैं भी वही कह रही थी रिक्शा में।
पापा
ई रिक्शा में ले जाओ दोनों।
आप बता दो
क्या
बाइक को तो जो पहले रिक्शा पे जाके
बाइक में क्या हुआ? पुलिस वाले फिर बोला?
नहीं नहीं ये बाइक को लेके गया था हेलमेट पहन के गया था। तो सामने निकल गया तब नहीं उसने कुछ देखा। इसका फ्रेंड था पीछे है ना वो बिना हेलमेट के था उसको भी कुछ नहीं कहा ठीक है चला गया।
हाँ हाँ
अभी पेट्रोल भरवाने गया पेट्रोल पंप पे सबसे आगे अपना पेट्रोल भरवा रहा है है ना वो चार वो बाइक के बाद वो था वो पुलिस वाला वही वाला है ना वो आया आगे तक कहाँ पर हेलमेट तेरा?
हाँ।
तो उसने कहा कि अंकल मैं बाहर घर से ही आया हूँ अभी भारत अपार्टमेंट से सामने से सिर्फ पेट्रोल भरवाने आया हूँ। अच्छा अच्छा फिर हैरानी में बोलने लगा कि ना बेटा थारी सेफ सेफ्टी के लिए
हाँ।
तो कितना सब बेचारा बार बार रोकता है वो बेचारा, बार बार बच्चा।
सेफ्टी के लिए हुआ है। और ना ये नहीं रिपब्लिक डे था ना वो छब्बीस जनवरी थी यूँ कह रहे थे हम तो यूँ था यूँ था यूँ था यूँ था। बस ये कि नहीं अंकल मैंने ना आपके सामने से मैं गया था सुबह से आपने देखा नहीं और मेरे हेलमेट मैंने खरीद लिया। कि अच्छा अच्छा ठीक है।
अच्छी बात है। अब ई रिक्शा में जाओ दोनों, जूस पीना दोनों सैंपल पर।
पापा को कुछ मिला नहीं पॉइंट पापा के पापा करने के।
हाँ ये कुछ मना किया कि क्या गलत बोलूँ मैं? मैं अच्छा नहीं हूँ।
अच्छा चलो बंद करो क्लास अभी, चलो। हाँ बंद करो ना। प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन सॉरी बच्चों सैंडविच थ्योरम। मेरी भी आप जैसे बच्चे लड़ते रहते हैं हमेशा।
Sine n by n converges to where zero show करना है भाई आपको। तो भाई हो गया शो इसमें क्या करना है शो सॉल्यूशन करा रखा है ना मैंने क्लास में ये वाला। Sine theta bounded above by one होता है क्या बच्चों? और below by minus one sine की सारी वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में होती है कि नहीं?
Yes.
तो multiply by one by n कर दो बेटा पूरे में। कर दिया। अब अब बता दो एग्जामिनर को भाई माइनस वन बाय एन कहाँ कन्वर्ज करेगा? ज़ीरो पे। वन बाय एन भी कहाँ कन्वर्ज करेगा? ज़ीरो पे। So by squeeze principle sine n upon n भी कहाँ कन्वर्ज करेगा मेरे बेटा? ज़ीरो।
ज़ीरो पे।
हाँ ये तो बहुत इजी था। अब हम करते हैं क्वेश्चन टू जो अच्छा क्वेश्चन है, जो पेपर में पूछ सकता है हमसे। क्वेश्चन नंबर टू मेरे बेटा। कहता है शो that squeeze principle पे। ये दिमाग वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग वाला, बहुत ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। वन अपॉन आपको हमेशा एक बड़ा सीक्वेंस ढूंढना होता है, एक छोटा सीक्वेंस ढूंढना होता है इससे, ताकि बड़े वाले को कन्वर्ज करो, छोटे को सेम लिमिट पे दिखाओ तो बीच वाला अपने आप वहीं पे पहुँच जाएगा। अब आपको ये n plus N का स्क्वायर है, ये सॉरी स्क्वायर था सभी टर्म्स का, स्क्वायर कन्वर् इक्वल टू ज़ीरो आना चाहिए। तो सॉल्यूशन देखो प्लीज़ मेरे साथ कैसे लिखना है उसको देख लो। लेट पहले तो इसको बी एन मान ए एन मान लो बी एन मान लो तुम्हारी चॉइस है। ए एन मान लिया आपने, अरे भाई रुक जा, ए एन आपने मान लिया, एन प्लस वन, आप लोग एक्स एन भी मान सकते हो, वाई एन भी मान सकते हो, अपने नाम से भी मान सकते हो, कोई मना नहीं है। एन प्लस का ऐसे करके मान लिया। ओके मेरे बच्चों, अब आपको मुझे इससे बड़ा एक सीक्वेंस दिखाना है, तो बताओ डिनोमिनेटर छोटा लोगे कैसा लोगे?
सर छोटा लेंगे सर.
तो छोटा लेंगे तो वन अपॉन एन स्क्वायर लिख दूँ इसकी जगह भी, इसकी जगह भी one upon N square लिख
छोटा लेंगे।
Yes sir.
दूँ, ऐसे करते करते सबकी जगह वन अपॉन एन स्क्वायर लिख दूँ मेरे बेटा, राइट। और ये कितने एन स्क्वायर है, वन से लेके एन है ना, तो क्या आपने ये शो कर दिया कि जो ये ए एन है ये छोटा बराबर है वन बाय एन से, यस और नॉट?
Yes sir.
हेलो।
हाँ ये पहली बात।
Yes sir.
हेलो।
अरे भाई म्यूट रहे छोरी, म्यूट ऑल, यस। अब ए एन तो छोटा बराबर दिखा, अब बड़ा बराबर भी दिखाना है ए एन को। अब वापस मैं ए एन लिख रहा हूं, बड़ा बड़ा दिखाना है, तो डिनोमिनेटर जो सबसे बड़ा है या तो वो लो या उससे बड़ा डिनोमिनेटर लो, राइट।
ये बड़ा बराबर होना चाहिए तो मैंने वन अपॉइंट टू एन का स्क्वायर ले लिया यहाँ भी। सारे जगह पे one upon two n square, सबसे बड़ा डिनोमिनेटर ले लिया। कितने टर्म्स हैं ये? एन टर्म्स हैं। N terms four n square ले लिया which is one by n. So therefore मैंने दिखा दिया कि ए एन बड़ा बराबर है वन बाय फोर एन से। ठीक है,
वन बाय फोर एन होगा ना?
हाँ बेटा four n for all n belongs to natural number, ये टू हो गया। करेक्ट है, वन और टू समझ में आ गए बच्चों?
Yes sir.
सो लिख दो यहाँ पर, मैं छोटा सा इसी में कर देता हूँ इसी पेज पे। So from one and two a n किसके बीच में आ गया? छोटा बराबर वन बाय एन, बड़ा बराबर one by four n for all n belongs to natural number. अब आप सबको पता है कि one by four n zero पे कन्वर्ज करेगा, वन बाय एन भी जीरो पे कन्वर्ज करेगा, तो बाय स्क्वीज प्रिंसिपल मेरे बेटा ए एन भी जीरो पे कन्वर्ज करेगा। करेक्ट है ये बात? अरे लिमिट एन टेंड्स टू लगाओ ना, वन बाय एन पे जीरो आएगा बेटा, है ना? अरे नहीं आया समझ में?
आ गया आ गया।
आगे चले। हम्म बच्चों आगे।
Yes sir.
अब ये क्वेश्चन थ्री है। लेट मैंने ए एन दे दिया आपको one by under root n square plus one, one by under root n square plus two, one by under root n square plus n. Show करो कि ए एन वन पे कन्वर्ज करता है बाय सैंडविच थ्योरम। तो देखो मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। ए एन को बीच में रखा, एक सीक्वेंस इससे बड़ा चाहिए छोटा, तो बड़ा चाहिए तो सबसे छोटा denominator one by root n square. ऐसे टर्म लेते हैं जो सिंप्लीफाई हो सके, तो डिनोमिनेटर छोटा लेंगे तो नंबर बड़ा आता है, और बड़ा चाहिए तो सबसे बड़ा वाला नंबर ही ले लिया हमने।
एन टाइम्स एन हो गया, ये वन आ गया। ये n times root n square plus n हो गया। ठीक, अब इस पे limit n tends to infinite लगाएँगे पीछे वाले पे पहले। तो एन स्क्वायर बाहर आएगा तो एन आएगा बाहर, तो वन आया। आगे वाले पे लगाएँगे वन ही आएगा। तो by squeeze principle sequence A n भी कहाँ कन्वर्ज करेगा? आया समझ में थोड़ा बहुत या नहीं आया बच्चों?
Yes sir. Yes sir.
तो ये हो गया स्क्वीज प्रिंसिपल की थ्योरम। ठीक है, अब सीक्वेंसेस में बचा है, सीक्वेंसेस के अंदर बचा है रेशो, सॉरी रेशो थ्योरम और एमसीटी थ्योरम की प्रॉब्लम्स। रेशो थ्योरम एग्जाम में आएगी पाँच नंबर की, एमसीटी आएगा दस नंबर का, पंद्रह नंबर का हो गया ये। आज जो मैंने कराया पाँच नंबर का, पाँच नंबर का अलजेब्रा दस, पच्चीस नंबर हुआ अभी ये। तो अभी दस नंबर का कल हमें करना है रेशो वो रेशो सॉरी वो एमसीटी थ्योरम पे क्वेश्चंस करने हैं। सिर्फ अभी हमने प्रूव किया है एमसीटी थ्योरम पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। अरे ठीक है बच्चों, तो आपकी एक्सरसाइज टू भी करा दी, थ्री पॉइंट टू भी खत्म करा दी है मैंने। एक आधा क्वेश्चन कराना है वो कल कराऊंगा। एमसीटी थ्योरम करेंगे इसके बाद। थ्री पॉइंट वन खत्म करा दिया आज, ठीक, और थ्री पॉइंट टू भी हो जाएगी। आप काफ़ी सारे तो खुद ही कर पाएंगे उसको। तो कल थ्री पॉइंट टू और थ्री पॉइंट थ्री दोनों ख़त्म हो जाएंगी, थ्री पॉइंट टू और थ्री पॉइंट थ्री।
Okay.
चलो इतना करो पहले अच्छे से, ठीक है।
सर उसका पीडीएफ शेयर कर देना ग्रुप पे।
ठीक है बेटा,
Okay. Okay
okay बेटा, Okay ji,
Okay sir, thank you.
Thank you sir.
Okay bye.
Recording stopped.